Friends welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा, अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं ढोकला। ढोकले को हम कैसे स्पंजी और सॉफ्ट बनाएँ, ये किस तरीके से बनाएँ जिससे कि ये बिल्कुल मार्केट के जैसा सॉफ्ट बने। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम तैयार करते हैं बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी और बिल्कुल मार्केट के जैसा ढोकला। इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि हम एक बाउल लेंगे और एक स्ट्रेनर लेंगे और इस स्ट्रेनर से हम, मैंने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है, इसको हम छान लेंगे। और अब इसी बेसन के साथ मैंने आधा कप सूजी ली है, जिनको, जिसको भी हम छान लेंगे। एक कप मैंने बेसन लिया है और आधा कप सूजी का लिया है। अब हम इन दोनों को बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच खट्टा दही लिया है, ये मैं इसी में डाल दूँगी। और साथ ही मैंने यहाँ पर अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट बना के रख लिया था, जो मैं इसी में ऐड कर दूँगी। और अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। अभी हमारा बैटर बहुत गाढ़ा है और अब इसमें हम धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। और हमें इसे बहुत अच्छे से घोलना है ताकि इसमें किसी तरीके का कोई लम्स नहीं रहे। अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है, हमें इस तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए, न बिल्कुल गाढ़ी और न ही बिल्कुल पतली। फ्रेंड्स, ढोकले को हम हरी चटनी या मीठी चटनी के साथ सर्व करते हैं, तो यह मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर पहले से ही अपलोड कर रखी है, आप वहां जाके और देख सकते हैं। हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच चीनी डाल देंगे और इसे अच्छे से फेंटेंगे। ढोकले बनाने के लिए हमें कुछ अलग से ट्रिक की आवश्यकता नहीं होती है, बट ढोकले बनाते समय हम कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें तो हमारे ढोकले बहुत ही स्पंजी और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। जैसे कि इस बैटर को बिल्कुल अच्छे से हमें फेंटना है, इसमें किसी तरीके का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। और दूसरा, हमें बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही तरीके की रखनी चाहिए जिससे कि ढोकले जो हैं वो अच्छे से फूल सकें। इसकी कंसिस्टेंसी हमें देखिए कि बिल्कुल पतली भी नहीं करनी चाहिए और बिल्कुल गाढ़ी भी नहीं करनी चाहिए। फ्रेंड्स, अब हम इस बैटर को आधे घंटे के लिए ढक के और रेस्ट के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक बैटर रेस्ट के लिए रखा हुआ है, जब तक हम इधर खमन बनाने के लिए खट्टा मीठा पानी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने गैस ऑन करके एक फ्राई पैन ले लिया है और अब इसमें एक चम्मच हम ऑयल डालेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए, राई लेंगे जो हम ऑयल में डाल देंगे। आप यहाँ पे राई भी ले सकते हैं और सरसों भी ले सकते हैं।
अब हम इसमें कड़ी पत्ते डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आठ दस कड़ी पत्ते लिए और एक हरी मिर्च है जो हम डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हरी मिर्ची फ्राई हो गई है। अब हम इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। दो चम्मच चीनी ऐड करेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। और अब हम इसमें दो या तीन चम्मच नींबू का रस मिला देंगे। और इसे अच्छे से उबलने देंगे। और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए, तब हम गैस बंद कर देंगे। और इधर फ्रेंड्स मैंने एक कढ़ाई लेके और गैस ऑन करके कढ़ाई को गैस पे रख दिया है। और इसमें लगभग मैंने दो गिलास पानी पानी डाल करके पानी को गर्म होने के लिए रख लिया है। ये बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाए जब हम इसमें ढोकले की ट्रे रख देंगे। और अब हम इसके अंदर एक इस तरीके की जाली स्टैंड रखेंगे। तो फ्रेंड्स, बैटर को भिगोए हुए आधा घंटा हो गया है। अब हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए बैटर बहुत अच्छा। हम इसमें एक पिंच लगभग वन फोर्थ चम्मच हींग की डालेंगे। हींग हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और ढोकले में कलर सुंदर लाने के लिए हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर से बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। और ये मैंने यहाँ पर एक छोटे चम्मच नींबू का रस लिया है, ये भी हम डाल देंगे। मीठा हमने पहले ही ऐड कर रखा है। अब हम इसे अच्छे से मिलाएँगे। हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल के डाल देंगे और अब हम इसे अच्छे से बीट करेंगे। और लास्ट में हम इनो फ्रूट साल्ट मिलाएँगे। यहाँ पर मैंने लेमन फ्लेवर वाला इनो फ्रूट फ्रूट साल्ट लिया है। इतने बैटर के लिए मैंने यहाँ पर एक पैकेट पूरा इनो सॉल्ट का काम में लिया है। और अब हम अब हम इसे अच्छे से थोड़ा हिलाएँगे। ये देखिए हमारा जो बैटर है वह जस्ट डबल हो गया है। अब हम इसे जल्दी ही केक पोट में डाल देंगे। हम इसे थोड़ा सा टेप करेंगे। पानी को चेक करते हैं, पानी बिल्कुल अच्छे से बॉईल हो रहा है। इस केक टिन को हम इसमें बिल्कुल सावधान सावधानी से रख देंगे और इसे 15-20 मिनट के लिए ढक देंगे। हम इसे लगभग 15 मिनट बाद में चेक करेंगे। 15 मिनट हो गए हैं। अब हम एक बार ढोकले को चेक करते हैं। ही सावधानी से हम थाली को हटाएँगे।
वाह, ढोकला बहुत अच्छा फूला है। अब हम एक बार इसको चेक करते हैं। आप एक साफ नाइफ लेके और ढोकले को इस तरीके से चेक कर लीजिए। ये देखिए, नाइफ साफ बाहर आ रहा है। यहाँ पर मैंने ढोकले को ठंडा होने के लिए रख दिया था और अब हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट को इस तरीके से हम उल्टा कर देंगे और अब हम इसे थोड़ा सा हल्का सा टैप करेंगे और हल्के हल्के हाथ से हम इसे उठाएंगे। ये देखिए, हमारा ढोकला बनकर के तैयार है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस रख लिए हैं और अब हमने जो ये पानी बना के रखा था वो हम इस पे डाल देंगे, ढोकले पे फैलाएंगे। पानी पूरा ठंडा हो गया है। पानी ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप ढोकले पर पानी को फैलाएं। इसके लिए आप यहाँ पर नारियल का बूरा भी ढोकले पर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया के पत्ते, हरा धनिया डाल के और गार्निशिंग की है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा मार्केट स्टाइल वाला ढोकला बन करके और तैयार हुआ है। ये काफ़ी स्पंजी और काफ़ी सॉफ्ट बना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी स्पंजी है और इसमें बहुत ही अच्छे से जालियाँ भी बन रही हैं। आप देख आप देख पा रहे होंगे।
आपको मेरे ढोकले बनाने की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.